chamralinda काफी कुछ कुर्मी को लेकर कहा है कि अगर कुर्मी शामिल होता है वो तो हम होने नहीं देंगे, पूरे झारखण्ड को चक्का जाम कर देंगे।
इनके कहने से क्या होगा? अब वो चक्का जाम करेगा तो कुर्मी भी, वो भी तो माँ का दूध पी के आया है, वो क्या ऐसे ही रहेगा? वो भी अपना जवाब देगा। उनका कोई औकात नहीं है। और ये सब झारखण्ड बनने के बाद कुकुर मुत्ते की तरह पैदा हुआ है। जब वो भाषण कर रहा था, लग रहा था कि सिनेमा के पर्दे में कुछ बोल रहा है। सर में टोपी लगाया था, आंख में गोगल्स था, ये एकदम रोड छाप जैसा ही बात कर रहा था वो। इसको क्या मालूम है कि झारखण्ड कैसा हुआ? ऐसे लोगों से झारखण्ड चलने वाला नहीं है। कुर्मी इस राज को बनाने में अहम भूमिका निभाया, निर्मल दा का सही शहादत हुआ और बाद बाकी लोग तो दूर से देख रहा था। हम ये नहीं लड़ाई लड़ रहे हैं कि हमको आरक्षण मिले। जो बोल रहा है कि हम फिफ्थ शेड्यूल में आदिवासियों का एरिया है, तो आदिवासी तो हम भी थे भाई उस समय, और हमारी संख्या को गिना करके ये फिफ्थ शेड्यूल हुआ है। इसलिए अपना जो भूतकाल या पिछला इतिहास को समझो, पढ़ो, उसके बाद कुछ बोलो। ये जंगल राज कुर्मी लोग नहीं बनने देगा, सीधा सीधी बात है।
नमस्कार, सोशल संवाद में स्वागत है। मैं शशि भूषण। फिर से झारखण्ड की राजनीति आप देख रहे हैं, मुद्दों को लेकर किस तरीके से पल पल बदल रही है। और एक बार फिर से जो आप देख रहे हैं आदिवासी मुद्दों को लेकर बहुत सारे लोग जो है झारखंडी हित को लेकर बहुत सारी बातें हो रही है। कल रांची के मोहराबादी मैदान में chamralinda ने एक बड़ी रैली किया था, आदिवासी अधिकार रैली, और उसमें उन्होंने कुर्मी को लेकर काफी कुछ उन्होंने कहा, हल्ला बोला, कहा कि कुर्मी को किसी भी हाल में आदिवासी नहीं बनने देंगे, नहीं तो झारखण्ड को हम चक्का जाम कर देंगे, पैरालाइज कर देंगे। ये उनके शब्द थे। पूछेंगे सबसे पहले कि आपकी जब chamralinda भी अब हालांकि कई लोग इस मुद्दे को लेकर, कुर्मी और आदिवासी वाले मुद्दे को लेकर एसटी में शामिल करने की मांग को लेकर विरोध कर रहे थे, उसमें chamralinda का नाम अपने उन्होंने एक तरह से दर्ज करा लिया है और काफी कुछ कुर्मी को लेकर कहा है कि अगर कुर्मी शामिल होता है, जिन्होंने हमारा ज़मीन को लूटा, जिन्होंने, जिनका नज़र मुख्यमंत्री पर, हमारे पद पर है, हमारे अधिकार पर है, हमारे संविधान पर है, नौकरी पर है, वो तो हम होने नहीं देंगे, पूरे झारखण्ड को चक्का जाम कर देंगे। और पूरे जो है केवल अकेले नहीं बोल रहे थे, बल्कि एक बड़ी रैली करके उन्होंने कहा है। अब क्या करेंगे, चौतरफा जो है आप लोगों पर हमला हो रहा है।
देखिए, chamralinda जो मैंने कल रांची में एक रैली किया और उस रैली में वो जिस ढंग से बात कर रहा था, लगता है कि झारखण्ड में कोई जंगल राज चल रहा है। ये जंगल राज हम लोग चलने नहीं देंगे।
और जब वो भाषण कर रहा था, लग रहा था कि सर में टोपी लगाया था, आंख में गोगल्स था, लगता है कि सिनेमा के पर्दे में कुछ बोल रहा है।
मतलब रोड छाप रोमियो वाला बात है।
ये एकदम रोड छाप जैसा ही बात कर रहा था वो, उनका कोई औकात नहीं है। और ये सब झारखंड बनने के बाद कुकुर मुत्ते की तरह पैदा हुआ है। इसको क्या मालूम है कि झारखंड कैसा हुआ। झारखंड की जो यहाँ सर्वसमावेशी है, लोगों का आज तक का ये इस तरह का इतिहास नहीं है कि कोई किसी जाति के खिलाफ में कुछ बोल दिया हो। जो जिसके पूर्वज कांग्रेस के राज में या कांग्रेसी थे, जिन्होंने झारखंड आंदोलन का कभी समर्थन नहीं किया, झारखंड राज का समर्थन नहीं किया, और वो यदि आज ये कहे कि हम झारखंड में ये कर देंगे वो कर देंगे, झारखंड हमारा है, ऐसा नहीं है। झारखंड में आज आदिवासियों की जो संख्या है बाईस प्रतिशत आ गई है, और ये कहे कि झारखंड हमारा है, और यहाँ पर जो करीब करीब सेवेंटी एट परसेंट लोग कहाँ जाएंगे लोग, ये गलत बात है ना। और <clears throat> हम खास करके कुर्मी जाति का जहाँ तक मामला है, कुर्मी जाति झारखंड का एक खास करके आदि आदि निवासी है, और कोर्ट भी कहता है कि ये हिंदू के द्वारा गाइड नहीं होता है, ये उनका कस्टम है, उनका प्रथागत नियम है, उसके द्वारा इनका समाज व्यवस्था चलता है। और एबोरिजिनल ट्राइब बोला गया है, और कुर्मियों को स्पष्ट रूप से ट्राइब माना गया है। और ये कहाँ से ये जिस तरह से chamralinda बोल रहा है, ये अपने आप में एक जिसको कहते हैं कि जो कभी कुछ देखा ही नहीं है, और झारखंड के किनारे में रहता है। लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा कहाँ है? ये झारखंड का पूरा जनमानस या यहाँ की आबादी या यहाँ का जो डेमोग्राफी है उसको जानता भी नहीं है। और हम जानते हैं, हम लोग दुनिया जानता है कि झारखंड में कम से कम बत्तीस विधानसभा और सात लोकसभा में कुर्मी का निर्णायक वोट होता है। और इतनी बड़ी जनमानस और आदिकाल से हम लोग आदिवासी हैं, इनके कहने से क्या होगा? अब वो चक्का जाम करेगा तो कुर्मी भी क्या कहते हैं, वो भी तो माँ का दूध पी के आया है, वो क्या ऐसे ही रहेगा? वो भी अपना जवाब देगा। हम तो संविधान से अपना हक मांग रहे हैं ना, ये इनसे तो हमारा कोई लड़ाई भी नहीं है। और हम
मतलब आप कह रहे हैं कि हमारी जाति से थोड़ी लड़ाई है, आदिवासी से लड़ाई नहीं, हम अपने संवैधानिक अधिकार के हिसाब से अपनी मांगों को रख रहे हैं, लेकिन वो जो बात कर रहे हैं मतलब एक अराजकता फैलाने वाली बात कर रहे हैं।
नहीं, हमारा सीधा सीधी बात है, कोर्ट कहता है कि कुर्मी लोग अपना प्रथागत नियम से वो चलता है। वो कहता है कि तुम हिंदू गाइडलाइन से नहीं चलते हो। तो हमने तो कहा है ना कि सरकार ये बताए कि कुर्मी आदिवासी है या हिंदू। हम तो इसकी लड़ाई लड़ रहे हैं, हम तो आइडेंटिटी की लड़ाई लड़ रहे हैं। हम ये नहीं लड़ाई लड़ रहे हैं कि हमको आरक्षण मिले। हमारा सबसे पहले हमारी आइडेंटिटी पहचान की हम लड़ाई लड़ रहे हैं। हमको आरक्षण से कोई मतलब नहीं है, लेकिन हमको जब हम हैं क्या, हम हिंदू हैं या आदिवासी हैं, ये सरकार तो बताए। उसकी लड़ाई हम लड़ रहे हैं यहाँ पर।
लेकिन वो कहते हैं, आपने देखा होगा कि दूसरी भाषा में बोल रहे हैं कि भाई हो आता है, मुंडारी आती है, ठीक है, ये अगर भाषा ये सब बसो तो फिर अगर ये नहीं आती तो तुम कैसे आदिवासी हो गए, ठीक है, इस तरह की वो बात भी कह रहे हैं।
मैं मैं समझ गया। देखिए, हाँ, कुर्मी कुर्मी का कुर्मी का कुड़माली भाषा है, हो का हो भाषा है, संथाल का संथाल है, उरांव का उरांव है, खड़िया का खड़िया है, सबकी अपनी अपनी भाषा है।
उसके जवाब में आप क्या तर्क देंगे?
तो कुड़माली भी यहाँ की आ, मतलब ये सबकी भाषा नहीं है, ये कुर्मी जाति का कुड़माली भाषा है। जिस तरह संथाल का संथाली है, मुंडा का मुंडारी है, हो का हो है और खड़िया का खड़िया है। तो इसी तरह हमारी भी भाषा है ना। और मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, वो क्या संथाली भाषा बोल लेगा क्या? वो क्या खड़िया भाषा जानता है क्या? वो वो तो उरांव भाषा का आदमी है। और आज मैं जानता हूँ रांची के बहुत से उरांव भाई लोग अपना भाषा छोड़ कर के अभी वो लोग नागपुरिया भाषा बोलता है। हम बहुत लोग ऐसे हैं। अच्छा, बहुत से मुंडा भाई लोग भी अपना मुंडारी भूल गए हैं, लोग नागपुरिया बोलते हैं। तो इस तरह बहुत सा घालमेल हो चुका है। तो हमारी भाषा कुड़माली है, कुर्मी की एक आदिम भाषा है, ये किसी से मिलता जुलता नहीं है। और इसलिए, और जहाँ तक ये लोग शादी विवाह के भी बात उठाता है, उरांव क्या संथाल से मैरिज होता है क्या? उरांव का क्या ये, हो लोगों से मैरिज होता है क्या? नहीं होता है। तो सब अपने अपने ही जाति समुदाय में लोग शादी ब्याह करते हैं। तो ये तो बहुत स्पष्ट है, ये हमारा देश है, विभिन्न जाति और विविधता का देश है, तो सब अपने अपने समाज में ही शादी ब्याह करते हैं। अब इसमें ये मत आप डालिए कि कुर्मी लोगों का संथाल में क्या शादी होता है या कुर्मी लोगों का उरांव में क्या शादी होता है। तो मैं पूछना चाहता हूँ कि उरांव का शादी क्या संथाल के साथ होता है क्या, या मुंडा के साथ होता है क्या? नहीं होता है।
मेरा सवाल ये है कि जब से इस मुद्दे को, हालांकि मुद्दा तो बहुत पहले से आप लोग उठा रहे हैं, लेकिन साल भर से जब से इस मुद्दे को लेकर आपने और कुर्मी समाज ने आंदोलन शुरू किया है, तब से चौतरफा जो है आपके ऊपर हमले हो रहे हैं, जैसे आपने कहा कि भाई 21 मार्च को हम लोग रघुनाथ महतो का 250वीं जो है गोपाल मैदान में जन्म जयंती मनाएंगे, उनको याद करेंगे और एक बड़ा महाजुटान होगा जिसमें तीनों राज्य के बंगाल, उड़ीसा, झारखंड के कुड़मी समाज को लोग जुटेंगे। उसके बाद कई जो है दूसरे तरफ से मतलब आदिवासी समाज का भी, जैसे आपने देखा सोलह कल जो है chamralinda की है, फिर एक पाँच मार्च को रांची में होने वाला है और कई तरह के कार्यक्रम। तो ये देख नहीं रहे हैं कि इस मुद्दे को उठाने के बाद विरोध, टकराव और एक तरह से झारखंड विवाद बढ़ता जा रहा है। तो क्या इस विवाद को देखकर आप लोग क्या रणनीति बनाएंगे, पीछे हटेंगे, आगे बढ़ेंगे, या किस तरीके से कि या अब झारखंड की राजनीति कुड़मी बनाम आदिवासी होगी, किस तरीके से आप देख रहे हैं?
देखिए, कुड़मी बनाम आदिवासी नहीं, हम तो आदिवासी हैं ही। हमारा जितना भी अंग्रेज के ज़माने से या कमेटी ऑन झारखंड मैटर्स जो राजीव गांधी ने बूटा सिंह के जब गृह मंत्री था तो एक कमेटी बनी थी, उसमें बहुत स्पष्ट लिखा है कि झारखंड के जो कुड़मी हैं वो गैर सरकारी आदिवासी हैं। मतलब एसटी यदि हम रहते तो हमको सरकारी आदिवासी बोलता, लेकिन हमको गैर सरकारी आदिवासी बोला गया है कि आप आदिवासी हैं लेकिन सरकारी नहीं है। तो ये, ये, ये सारी चीज़ तो है हमारा पास, लेकिन इन लोग बिना पढ़े लिखे लोगों को बरगलाने के लिए अपनी अपनी भूमिका या अपने को नेता बनाने के चक्कर में ये लोग काम कर रहे हैं। और मैंने कल एक वीडियो देखा, शायद आप ही का था कि किसी का था, उसमें एक जो पाँच मार्च को मीटिंग करने वाले हैं, जो लक्ष्मी नारायण मुंडा, वो मुंडा बोल रहा है कि ये भाजपा द्वारा प्रायोजित है ये मीटिंग, chamralinda का मीटिंग है ना।
हम्म, लक्ष्मी नारायण मुंडा, chamralinda, हम्म, उन्होंने किया था।
तो chamralinda को मैं कहता हूँ कि आप लक्ष्मी नारायण मुंडा को जवाब दीजिए ना भाई, है?
हाँ, उनका तो आरोप है कि दो करोड़ रुपया इन्होंने खर्च किया है, भाजपा ने पूरी तरीके से उनको पैसा दिया है कि आपको गैर भाजपा और गैर जो है जेएमएम राजनीति करनी है और उस तरीके से जो है आदिवासियों को उनका आरोप सीधे तरह है कि बरगलाना है और इसके लिए उन्हें फंडिंग करी है और वही काम chamralinda कर रहे हैं। उनका लक्ष्मी नारायण मुंडा का जो हमारे साथ इंटरव्यू हुआ था, बातचीत हुआ था, उसमें वो ये आरोप वो लगातार लगा रहे हैं।
हाँ, चमरा <clears throat> chamralinda देखिए, वो तो वो उतना तक भी कहा कि पिछला जो राज्यसभा चुनाव हुआ था वो जाके हॉस्पिटलाइज हो गए। तो ये, ये ऐसे लोगों से झारखंड चलने वाला नहीं है। और जो झारखंड, खास करके देखिए, मैं एक बात बहुत स्पष्ट बोलना चाहता हूँ कि जयपाल सिंह ने तो झारखंड आंदोलन शुरू किया था, लेकिन उन्होंने कांग्रेस के गोद में पार्टी को सौंप दिया था। और उसके बाद यदि झारखंड मुक्ति मोर्चा विनोद बिहारी महतो नहीं बनाता, और उस समय भी जो एसआरसी कमीशन आया था, राज्य पुनर्गठन आयोग आया था, तो उन्होंने स्पष्ट कहा ये झारखंड आंदोलन जो जयपाल सिंह द्वारा नेतृत्व है, ये आदिवासी आंदोलन है, हम झारखंड अलग राज्य नहीं दे सकते हैं, ये बहुत स्पष्ट है। लेकिन इसके बाद जब विनोद बिहारी महतो ने झारखंड मुक्ति मोर्चा बनाया, शिबू सोरेन भी उस समय साथ थे, इसलिए उन लोगों ने कहा था कि महतो माझी भाई भाई, और इस आंदोलन को आगे बढ़ाया। जितना झारखंड आंदोलन में ये मैं स्पष्ट रूप से कहना चाहूँगा कि कुर्मी, संथाल और हो का देन है, और बाद बाकी लोग तो दूर से देख रहा था, बाद बाकी लोगों ने रोड में आकर के या लड़ाई लड़ने में कभी भूमिका नहीं निभाई। यही तीन, तीन ही समुदाय था जो कुर्मी, संथाल और हो। और इन लोग जितना लोग शहीद हुआ झारखंड आंदोलन में, झारखंड राज्य के लिए, उसमें कुर्मी, संथाल और हो लोग हैं, बाद बाकी नहीं है। आज इसलिए कुर्मी इस राज्य को बनाने में अहम भूमिका निभाया। निर्मल दा का सही शहादत हुआ और झारखंड आंदोलन में एक नया रंग लिया, और उसके बाद कमेटी ऑन झारखंड मैटर्स बना। उसके बाद फिर बीजेपी ने समर्थन दिया वनांचल राज्य के रूप में। ये क्रमशः क्रमशः धीरे धीरे झारखंड राज्य बना। ये ये कल का कल का जुगी क्या बोलता है, ये सब क्या जानता है।
आप एक बार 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 आप लोगों ये सवाल उठाते हैं कि भाई जो आज झारखंड में पांचवी अनुसूची मतलब पेशा लगा है उसमें कुर्मी का योगदान है। अगर कुर्मी अगर नहीं होता तो किसी भी हाल में झारखंड ट्राइबल राज्य नहीं बनता और ये नहीं होता। आखिर इस तर्क के पीछे क्या आप लोगों का ये है?
देखिए, <clears throat> संविधान दो साल ग्यारह महीना अठारह दिन लगा था बनने में। संविधान उस समय अंग्रेज के राज था और हम भी एबोरिजिनल ट्राइब थे, तो हमको भी उसमें, मैं भी उसमें, ये कुर्मी जाति भी उसमें शामिल था। ये फिफ्थ शेड्यूल जब बना, पांचवी अनुसूची जब बना, तो उसमें फिफ्टी परसेंट से ऊपर आबादी था और उसी के चलते पांचवी अनुसूची हुआ। और ये क्या कहते हैं, ये आपका कल जो मीटिंग हुआ, आपका क्या नाम इसका, ये लिंडा, जो बोल रहा है कि हम फिफ्थ शेड्यूल में आदिवासियों का एरिया है, तो आदिवासी तो हम भी थे भाई उस समय, और हमारी संख्या को गिना करके ये फिफ्थ शेड्यूल हुआ है।
हाँ,
क्या उस समय आपकी पचास परसेंट आबादी थी क्या? आज तो तुम बाईस परसेंट में आ गए हो। तो इस तरह का गलत लोगों के बीच में नहीं कहना चाहिए। इसलिए अपना ये जो भूतकाल या पिछला इतिहास को समझो, पढ़ो, उसके बाद कुछ बोलो। ये जंगल राज कुर्मी लोग नहीं बनने देगा, सीधा सीधी बात है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप सुन रहे थे पूर्व सांसद शैलेंद्र महतो और कुर्मी समाज के एक बड़े लीडर हैं जो अभी आप देख रहे हैं ये तमाम, और जिस तरीके से ये आरोप प्रत्यारोप पर बहस चल रहा आने वाले झारखण्ड के समय, इसलिए कि जिस जिस तरीके से समय निकलेगा आपको और भी इस तरीके की बातें सुनने और समझने की मिलेगी। लेकिन आपको इन तमाम चीज़ों में एक स्वच्छ बहस और अपनी नज़रिया को खोल कर रखना होगा। जितना आप संकीर्णता में जाएंगे टकराव बढ़ेगा, आरोप प्रत्यारोप से रास्ता नहीं निकलेगा बल्कि संवाद से निकलेगा और संविधान से निकलेगा। इसलिए हम जो भी बात करें, जो भी बहस करें, संविधान के दायरे में करें और झारखण्ड के हित में करें, ना तो टीका टिप्पणी करके एक दूसरे को नीचे दिखाकर कुछ भी हासिल नहीं हो लगा, सिर्फ टकराव होगा और बिखरेगा झारखण्ड, पीछे जाएगा, आगे नहीं जाएगा। अपने सहयोगी शेष राममूर्ति के साथ शशि भूषण, सोशल संवाद न्यूज़, झारखण्ड।